Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Hair growth pack की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब, क्योंकि ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, आज जो मुझे पैक बनाना है ना, वो मैं जशन के लगाऊंगी और इस पैक को बनाने के लिए मुझे एलोवेरा जेल चाहिए, दही चाहिए, शिकाकाई पाउडर चाहिए। तो शिकाकाई पाउडर जो है वो ईज़िली आप पंसारी की शॉप से बाई कर सकते हैं। एलोवेरा जेल तो हम सबके पास होती है और दही दही भी आसानी से किचन में अवेलेबल होती है। तो सबसे पहले शिकाकाई पाउडर का मैं यूज़ कर रही हूँ। इसे आप पंसारी की शॉप से ईज़िली बाई कर सकते हैं। तो अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग इस पैक को बनाइए। मुझे ये जशन के बालों में लगाना है। ज़्यादातर तो हम इस पैक पैक को ना स्कैल्प पर लगाते हैं और थोड़ा बहुत जो बच जाए उसे आपको लेंथ पर लगाना है। दो चम्मच मैंने पाउडर के लिए हैं, इसके बाद दो बड़े चम्मच मैंने दही के लिए हैं और एक चम्मच मैंने इसमें एलोवेरा ऐड की है। इतना अच्छा, इतना बेनिफिशियल ये पैक है। समर में, मानसून में आप इस पैक को लगाइए। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, अगर आपको Dandruff की प्रॉब्लम है, अगर आपको इचिंग की प्रॉब्लम है, हेयर से रिलेटेड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है ना, तो आपके बालों पर ये वाला पैक इतना अच्छा असर करेगा ना। तो देखिए, इस तरह से आपको इसे मिक्स कर लेना है। मैंने बाद में इसमें और दही ऐड किया है। दही का कोई भी नुकसान नहीं है। अगर गर्मियों में सिर्फ आप अपने बालों पर दही भी लगा लेंगे ना, तो आपके बाल इतने सुंदर स्मूथ सिल्की हो जाएंगे, क्योंकि दही जो है ना वो कंडीशनर का वर्क करती है। दही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। एलोवेरा हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। जो मैंने शिकाकाई पाउडर यूज़ किया ये बिल्कुल नेचुरल है। हमारे जो हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, थिन बालों की अगर आपको प्रॉब्लम है, स्कैल्प इन्फेक्शन की अगर आपको प्रॉब्लम है, तो आप ये वाला पैक हफ्ते में दो बार ज़रूर इसका यूज़ कीजिए। तो देखिए, इस तरह से आपको हेयर वॉश करने से पहले अपनी पूरी स्कैल्प पर इसे लगाना है। ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल नीट एंड क्लीन तरीके से ही आपको इसे लगाना है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैसी हो जाता है इसे लगाना। तो आप हेयर वॉश करने से ट्वेंटी मिनट्स पहले इसे लगाइए, स्कैल्प पर अच्छी तरह से लगाइए। जो भी बच जाए आप उसे लेंथ पर लगा सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरह की स्कैल्प इन्फेक्शन है, अगर आपको ईचिंग बहुत ज़्यादा रहती है, तब भी आप इस पैक का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने दही ऐड की है, एलोवेरा ऐड किया, जो हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। हमारे बाल बिल्कुल स्मूथ एंड सिल्की हो जाएंगे। स्कैल्प पर लगाने के बाद इसे अच्छी तरह से मसाज करके ट्वेंटी मिनट्स के लिए या फिर फिफ्टीन मिनट्स के लिए इसे छोड़ दें। उसके बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं।
जशन के ना मैंने ये वाला पैक काफ़ी ज़्यादा कम लगाया क्योंकि ऐसे उसे कोई नीड नहीं है, क्योंकि उसके बालों में ऐसे कोई प्रॉब्लम है ही नहीं है। उसके बाल वैसे नेचुरली काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग स्ट्रॉन्ग हेल्दी हैं। मैंने सिर्फ आपके साथ एक वीडियो शेयर की है कि अगर आपको इनमें से कोई भी तकलीफ़ है, अगर आप अपने बालों को लंबा बनाना चाहते हैं, घना बनाना चाहते हैं, मजबूत बनाना चाहते हैं, आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, इचिंग की प्रॉब्लम है, थिन बालों की प्रॉब्लम है, स्कैल्प इन्फेक्शन है, तो आप इस पैक का ज़रूर यूज़ कीजिए। बिल्कुल नेचुरल पैक है, किसी भी तरह के केमिकल का इसमें कोई भी यूज़ नहीं किया गया। सारी ही चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो देखिए आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स अब मैं जशन को हेयर वॉश करवाने लगी हूँ। सबसे पहले तो पानी बालों में डालिए और सारा पैक निकाल लीजिए। तो अगर थोड़ा बहुत रह भी जाता है ना, तो जब आपके बाल बिल्कुल ड्राई हो जाएंगे ना, तो पैक बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा, कोई ऐसी मुश्किल वाली बात नहीं है। ट्वेंटी मिनट्स रखने के बाद अब मैं जशन को हेयर वॉश करवा रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा गंदे बालों में या ऑयली बालों में इस पैक को ना लगाएं, आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। अगर आपने दो दिन पहले हेयर वॉश किया तब भी आप इस पैक का यूज़ कर सकते हैं। तो एक महीने में ना चार बार इसका रेगुलर यूज़ करके देखिए, आपको इतने अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। इसके बाद आप शैम्पू कीजिए, जो भी आप शैम्पू यूज़ करते हैं। और जशन को मैं आयुर शैम्पू यूज़ करती हूँ, तो आयुर शैम्पू से अब मैं उसका हेयर वॉश करवा रही हूँ। इसके बाद मैं आपको उसके बाल भी दिखाऊँगी कि उसके बाल कितने सुंदर हो गए थे। आप चाहे तो कंडीशनर का यूज़ भी कर सकते हैं, सीरम का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हमने जो चीज़ें ऐड की, आप चाहे ना इसमें एक विटामिन ई का कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। सारी चीज़ें हमने नेचुरल यूज़ की हैं, किसी भी तरह के केमिकल्स वगैरह को कोई भी इसमें यूज़ नहीं हुआ। मार्केट में बहुत अच्छे अच्छे पैक मिलते हैं, बट कुछ ना कुछ केमिकल्स उसमें ज़रूर डाले होते हैं। तो घर पर ही आप ये वाला पैक बनाकर अपने बालों पर लगाएं, ट्वेंटी मिनट्स अपने बालों पर रखें। इसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए। जैसे कि देखिए मैंने जशन को हेयर वॉश करवाया है। तो guys after hair wash, after pack आप जशन की वीडियो देख सकते हैं, जशन के बाल देख सकते हैं कि उसके बाल कितने ज़्यादा सुंदर हैं, कितने हेल्दी लग रहे हैं। तो अगर आप भी ऐसे हेल्दी बाल पाना चाहते हैं तो इस पैक का ज़रूर यूज़ कीजिए। चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। I hope आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Okay guys, bye.